आयातक देशों की सीमित मांग एवं शिकागो एक्सचेंज में कमजोर रुख के कारण दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में सोयाबीन तेल का प्लांट मूल्य घटकर सितंबर 2020 के बाद पहली बार 800 डॉलर प्रति टन के नीचे आ गया है। Chicago board of trade CBOT में भी सोया तेल का वायदा भाव काफी गिर गया है। कुछ महत्वपूर्ण आयातक देशों में इसकी मांग कमजोर देखी जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार 2 फरवरी को अर्जेंटीना में अपरोलर के लिए सोयाबीन तेल का फ्री ऑन बोर्ड भाव मार्च डिलीवरी के लिए सात सौ बानवे दशमलव एक दो डॉलर प्रति टन दर्ज किया गया। इस तरह वर्ष 2024 के आरंभ से इसमें 6.7 प्रतिशत की गिरावट आ गई। सम्मुख माह की लोडिंग के लिए यह निर्यात शिपमेंट मूल्य 11 सितंबर 2020 के बाद पहली बार देखा गया। अर्जेंटीना के पड़ोसी देश ब्राजील में भी कुछ इसी तरह का माहौल रहा, जहां परानागुआ में मार्च शिपमेंट के लिए सोयाबीन तेल का फ्री ऑन बोर्ड मूल्य 2 फरवरी को घटकर सात सौ अट्ठानवे दशमलव आठ चार डॉलर प्रति टन रह गया, जो चालू वर्ष के आरंभ में प्रचलित भाव से आठ दशमलव चार प्रतिशत नीचे रहा। दरअसल अप्रैल 2022 में अर्जेंटीना तथा ब्राजील में सोयाबीन तेल का भाव तेजी से उछलकर 1900 डॉलर प्रति टन के नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया था, जिसके मुकाबले इसकी कीमतों में अब 1000 डॉलर प्रति टन से अधिक की गिरावट आ चुकी है। दरअसल दक्षिण अमरीकी देशों में सोयाबीन तेल को कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है। शिकागो एक्सचेंज में नरमी का माहौल बना हुआ है और प्रमुख आयातक देश भी सीमित मात्रा में सोया तेल की खरीद कर रहे हैं। ब्राजील में सोयाबीन की नई फसल की जोरदार कटाई तैयारी शुरू हो गई है, जबकि अर्जेंटीना में अगले महीने से आरंभ होने वाली है। सीबोट में प्रचलित मूल्य के सापेक्ष अर्जेंटीना ब्राजील के बंदरगाहों पर सोयाबीन तेल के दाम का प्रीमियम भी घट गया है। अर्जेंटीना में इस बार सोयाबीन का शानदार उत्पादन होने के आसार हैं, जिससे वहां सोया तेल की कीमतों पर दबाव बढ़ गया है। ब्राजील में भी उत्पादन संतोषजनक होने की उम्मीद है। अर्जेंटीना में 520 से 530 लाख टन सोयाबीन के उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा है, जो गत वर्ष से करीब दोगुना है। Bureau report, Market Times TV.